नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BSA tricky classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं भारत सरकार की प्रमुख योजनाओं के बारे में। तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, भारत सरकार की जो योजनाएं हैं आप लोग के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको नहीं पता है दोस्तों कौन सी योजना आप लोग के एग्जाम में आ सकती है। तो फिलहाल जितनी भी महत्वपूर्ण योजना है वो सारी हम आप लोग के साथ डिस्कस करेंगे। आज इस योजना का फिलहाल भारत सरकार की प्रमुख योजना का पार्ट वन रहेगा, ठीक है। तो पार्ट वन में टोटल हम लोग महत्वपूर्ण पंद्रह योजनाएं भारत सरकार की डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ। तो वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक बिल्कुल पूरा देखिएगा ताकि हर योजना आप लोग की क्लियर हो जाए, ठीक है। जितने भी महत्वपूर्ण बातें हैं वो आप सभी को समझ में आ जाएं। इतनी बात क्लियर है। और दोस्तों अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके से आप लोग को सारे हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं भारत सरकार की प्रमुख योजना में सेतु भारतम। क्या नाम है दोस्तों इस योजना का? नाम है सेतु भारतम, ठीक है। तो इसके संबंध दोस्तों इसका मतलब क्या, इसमें क्या किया गया है, देखिए इस योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग पर सुरक्षित और सहज यात्रा के लिए पुलों का विकास करना है। क्वेश्चन ऐसे आ सकता है दोस्तों, सेतु भारतम का उद्देश्य क्या है, और वहां पर आप लोग को चार ऑप्शन दिए गए होंगे जिसमें एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग पर सुरक्षित और सहज यात्रा के लिए पुलों का विकास करना है। यह है सेतु भारतम, नाम से स्पष्ट है। मंत्रालय की बात करें दोस्तों इसके, तो यह है सड़क पर सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, ठीक है। इसका लक्ष्य है दोस्तों 2019 तक सभी राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे लेवल क्रॉसिंग से मुक्त करना, ठीक है। इसका एक लक्ष्य है दोस्तों, ये उद्देश्य है कि 2019 तक सभी जितने भी दोस्तों नेशनल हाईवेज हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, उसको रेलवे लेवल क्रॉसिंग से मुक्त करना है। इसका शुभारंभ की बात करें दोस्तों तो इसकी स्टार्टिंग की गई 4 मार्च 2016 से, ठीक है। तो इसी तरीके से दोस्तों हम लोग सारी योजनाओं के बारे में आप लोगों से डिस्कस करेंगे। ये हमने बात की सेतु भारतम के बारे में, ये बिल्कुल पॉइंट में बात कही है मैंने, जितना कम शब्द यूज हो सकते हैं दोस्तों मैंने कम से कम शब्दों में पूरा डिफाइन करने की पूरी कोशिश की है। I hope आप सभी को पसंद आया होगा। तो वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा और जितने भी आप सभी के फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिलहाल दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर दूसरी योजना, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। क्या नाम है दोस्तों इसका? दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। तो इसके संबंध में आपको बताते हैं, यह योजना सभी ग्रामीण परिवारों तक विद्युत आपूर्ति को सुनिश्चित करती है। यानी कि दोस्तों इसका क्या रिलेशन है, ये जो है जितने भी ग्रामीण परिवार हैं, गांव वाले परिवार हैं, उन तक जो है विद्युत यानी कि बिजली की आपूर्ति को यहाँ पर सुनिश्चित करना, ठीक है।
तो इसका मंत्रालय दोस्तों है ऊर्जा मंत्रालय और इसका लक्ष्य है दोस्तों इससे ग्रामीण घरों को 24 घंटे बिजली प्रदान करने और कृषि उपभोक्ताओं को पर्याप्त विद्युत प्रदान करने में मदद मिलेगी। ठीक है, इसका यही उद्देश्य लक्ष्य है। और इसका शुभारंभ किया गया था दोस्तों 25 जुलाई 2015 में पटना में किया गया था। कहाँ किया गया था? पटना में किया गया था। कब? 25 जुलाई 2015 को। ठीक है, पुरानी योजना, <clears throat> इसका पुरानी योजना का नाम था राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना। ठीक है, जो इस टाइम दोस्तों हम लोग इस नाम से जान रहे हैं इसे दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। इसका पहले का नाम था राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना। ओके, चलिए दोस्तों अब बात करते हैं हृदय योजना के बारे में, हृदय स्कीम के बारे में। तो देखिए यहाँ पर क्या है, यह भारत सरकार द्वारा 100% वित्त पोषित योजना है। क्या है दोस्तों? यह भारत सरकार द्वारा 100% वित्त पोषित योजना है जो विरासत शहरों को समग्र विकास पर ध्यान केंद्रित करती है। इसका लक्ष्य दोस्तों है शहरों का सामरिक और नियोजित विकास करने के लिए आजीविका पर विशेष ध्यान देने के साथ जीवन की समग्र गुणवत्ता सुधार करते हुए स्वच्छता, सुरक्षा, पर्यटन, विरासत पुनरुद्धार और शहर की सांस्कृतिक पहचान को बनाए रखना है। यह है इसका लक्ष्य, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ओके, अब बात करेंगे दोस्तों फिलहाल फोर्थ पॉइंट। यहाँ पर जो फोर्थ है दोस्तों, यहाँ पर योजना है, यह है राष्ट्रीय गोकुल मिशन। ठीक है ना, क्या है? राष्ट्रीय गोकुल मिशन है। इसके संबंध में आपको बता दें दोस्तों, देखिए राष्ट्रीय Gokul mission, national programme for bovine breeding and dairy development. ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्या है? National programme for bovine breeding and dairy development के तहत ओके एक महत्वपूर्ण परियोजना है जिसके लिए 12वीं पंचवर्षीय योजना में 500 करोड़ रुपए दिए गए थे। इसका लक्ष्य है, इसका लक्ष्य है स्वदेशी नस्लों का विकास एवं संरक्षण करना, साथ ही उनकी उत्पादकता में वृद्धि करना है। इसका शुभारंभ हुआ था 28 जुलाई 2014 को और इसका विभाग है पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन विभाग। क्लियर है? चलिए दोस्तों बात करते हैं फिलहाल नेक्स्ट योजना की, जो है दोस्तों आप लोग की Amrit Atal mission for rejuvenation and urban transformation. ठीक है, तो ये है इसका योजना का नाम, Amrit Atal mission for rejuvenation and urban transformation. ठीक है, तो शॉर्ट फॉर्म में बोल देते हैं इसे AMRUT। ठीक है, अमृत। और इसके संबंध में आपको बता देते हैं दोस्तों, शहरी घरों को बुनियादी सेवाएं जैसे कि जल की आपूर्ति हो गई, सीवेज, ठीक है ना, शहरी परिवहन प्रदान करना एवं सुविधाओं का निर्माण करना, जो सभी लोगों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाने के साथ गरीबों और वंचितों पर विशेष ध्यान केंद्रित करेगी।
क्लियर इतनी बात? इसका लक्ष्य दोस्तों क्या है, देखिए इसे एक लाख और इससे अधिक की आबादी वाले 500 शहरों और कस्बों में लागू किया जाएगा। यह जल की आपूर्ति, सीवेज परिवहन और बच्चों के लिए विशेष प्रावधान युक्त हरित स्थलों के विकास जैसे अवसंरचना सुविधाओं को सुनिश्चित करने हेतु एक परियोजना दृष्टिकोण को अपनाता है। इसका शुभारंभ हुआ था दोस्तों 25 जून 2015 को। समय सीमा है इसकी 5 साल। इतनी बात क्लियर है। अब बात करेंगे दोस्तों सुकन्या समृद्धि योजना की। ठीक है, आपको पता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यहाँ पर देखिए सुकन्या समृद्धि योजना में है। यह एक छोटी सी बचत योजना है जिसके माध्यम से बालिकाओं की शिक्षा एवं विवाह के खर्च की परेशानी को दूर करना है। ठीक है ना, तो बालिकाओं की शिक्षा और विवाह के खर्च से संबंधित कौन सी योजना है, क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है। तो ये है दोस्तों आप लोग की यहाँ पर सुकन्या समृद्धि योजना। इसका लक्ष्य दोस्तों आप लोग समझ चुके हैं, इसका लक्ष्य है बालिका शिशु के कल्याण के लिए कार्य करना। इसका शुभारंभ किया गया था 22 जनवरी 2015 को। अब बात करते हैं दोस्तों, ये सभी आप लोग जानते हैं कौशल भारत। कौशल भारत, कुशल भारत के बारे में आप सभी जानते हैं। तो देखिए इस योजना के अंतर्गत क्या है, इस योजना के तहत कौशल विकास प्रशिक्षण शुरू करने के लिए औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान बनाना, युवाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना एवं उद्यमी कौशल का विकास करना। ठीक है, तो ये है दोस्तों इसके संबंध में ध्यान रखिएगा। क्या करना है दोस्तों, प्रशिक्षण संस्थान बनाना, युवाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना और उद्यमी को कौशल का विकास करना। इसका लक्ष्य है दोस्तों, सरकार का मुख्य लक्ष्य एक ऐसा वातावरण बनाना है जिससे कौशल की कमी को कम करके रोजगार प्रोत्साहित किया जा सके। ठीक है ना, इसका शुभारंभ दोस्तों किया गया था मार्च 2015 में। इसका शुभारंभ कब किया गया था? इसका शुभारंभ किया गया था मार्च 2015 में किया गया था। इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं भारत सरकार की एक और प्रमुख योजना के बारे में, पहल। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पहल ये है आप लोग का प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण। तो इसके संबंध में आपको बता देते हैं, एलपीजी के लिए प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण से संबंधित है और यह विश्व में सबसे बड़ी प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण योजना है। इसका लक्ष्य है एलपीजी गैस के लिए सब्सिडी उपयोग उपभोक्ता को सीधे बैंक खाते में दी जाएगी। ठीक है, तो ये है पहल योजना के अंतर्गत। अच्छा, इसका शुभारंभ किया गया था दोस्तों 15 नवंबर 2014 में, चौवन जिलों में इसकी शुरुआत की गई थी। बाद में 1 जनवरी 2015 में इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया। ठीक है, अब बात करेंगे दोस्तों शहरी राष्ट्रीय शहरी विकास mission, national urban livelihood mission. इसके बारे में आपको बताते हैं, इस मिशन का जो उद्देश्य है शहरी सड़क विक्रेताओं की आजीविका चिंता और उपयुक्त रिक्त स्थान, संस्थागत क्रेडिट, सामाजिक सुरक्षा और कौशल प्रदान करने पर केंद्रित है। इसका लक्ष्य है दोस्तों सुसज्जित आवश्यक सेवाओं के साथ आश्रय प्रदान करता है। और ये किसके पर प्रतिस्थापित की गई थी दोस्तों, इसे जो है जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय नवीनीकरण मिशन के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया। यानी कि इसका जो पहले का नाम था दोस्तों ये था जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय नवीनीकरण मिशन, जो बाद में रख दिया गया राष्ट्रीय शहरी विकास मिशन। तो क्वेश्चन दोस्तों ऐसे ही पूछा जा सकता है, ठीक है ना, कि राष्ट्रीय शहरी विकास मिशन का पहले का नाम क्या था, ठीक है, इसे पहले किस नाम से जाना जाता था। तो क्वेश्चन दोस्तों कैसे भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। मैं हर एक बात आप लोग के यहाँ पर क्लियर करते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा ताकि हर एक बात आपके समझ में आ जाए। अगर आप लोग नोट कर रहे हैं तो उनको नोट भी कर लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। और अभी इसका पार्ट वन है तो भी इसमें भी हम लोग और भी सारी चीज़ें भी लेकर आएंगे, जितनी भी महत्वपूर्ण योजनाएं वो सारी की सारी आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। चलिए फिलहाल दोस्तों अब बात करते हैं सांसद आदर्श ग्राम योजना के बारे में। सांसद आदर्श ग्राम योजना में देखिए इसके संबंध में आपको बता देते हैं, यह एक ग्रामीण विकास कार्यक्रम है जो गांवों के विकास पर केंद्रित है, जिसमें सामाजिक, सांस्कृतिक विकास एवं सामाजिक गतिशीलता शामिल है। इसका लक्ष्य मार्च 2019 तक प्रत्येक सांसद द्वारा तीन आदर्श ग्राम विकसित करना है, ठीक है ना। मार्च 2019 तक प्रत्येक सांसद द्वारा तीन आदर्श ग्राम विकसित करना है इसका लक्ष्य। इसका शुभारंभ किया गया था 11 अक्टूबर 2014 को जयप्रकाश नारायण जी के जन्म दिवस पर दिल्ली में किया गया था इसका शुभारंभ, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोग का यहाँ पर सांसद आदर्श ग्राम योजना के बारे में। अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट जो हमारी योजना है, प्रमुख योजना, यह है स्मार्ट सिटी मिशन। क्या नाम है दोस्तों इस योजना का? इसका नाम है स्मार्ट सिटी मिशन। तो इसके संबंध में आपको बता देते हैं, स्मार्ट शहर मिशन सरकार की एक साहसिक पहल है और यह शहरों के लिए उदाहरण पेश करेगा जो शहरों के अंदर एवं बाहर दोनों जगह लागू किया जाएगा। इसका लक्ष्य है स्मार्ट सिटी में शहरों के सभी गुण शामिल होंगे जो नागरिकों को गुणवत्तापूर्ण जिंदगी, स्वच्छ एवं धारणीय वातावरण के लिए स्मार्ट समाधान प्रदान करेगा। अच्छा, अब बात करते हैं दोस्तों फिलहाल अटल पेंशन योजना के बारे में, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है अटल पेंशन योजना। आइए इसके संबंध में आपको बता देते हैं। अंशदाता साठ वर्ष की आयु के उपरांत अपने अंशदान के आधार पर एक न्यूनतम निर्धारित पेंशन प्राप्त करेगा। इसका लक्ष्य है 18 से 40 वर्ष की आयु वाले सभी भारतीय नागरिक इससे जुड़ सकते हैं। यह योजना मुख्य रूप से असंगठित क्षेत्र के नागरिकों पर केंद्रित है जो स्वेच्छा से उनके भविष्य के लिए पैसा जोड़ता है। इसका शुभारंभ 9 मई 2015 में किया गया था अब बात करेंगे दोस्तों तेरहवीं सबसे महत्वपूर्ण योजना के बारे में, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इससे दोस्तों आपको बता दें कुछ एग्जाम में, कई सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे भी जा चुके हैं और उम्मीद करता हूं कि आगे भी इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके बारे में देखिए क्या है, यह योजना बीपीएल परिवार के पहचान कर उन्हें एलपीजी गैस सिलेंडर प्रदान करवाएगी। इसके अंतर्गत बीपीएल परिवार को, परिवारों को सोलह सौ रुपये की वित्तीय सहायता भी मुहैया कराई जाएगी, मतलब उनको सोलह सौ रुपये की वित्तीय सहायता भी प्रदान की जाएगी। इसका उद्देश्य है दोस्तों वंचित परिवारों में खाना पकाने के लिए अशुद्ध ईंधन को बदलकर उसके स्थान पर एलपीजी के इस्तेमाल को बढ़ावा देना है, ठीक है। यानी कि जिनके घरों में दोस्तों एलपीजी कनेक्शन नहीं है, जो लोग मतलब ईंधन से अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, गैस चूल्हा इस टाइप से उन उससे बनाते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर सरकार ने यहाँ पर एक योजना निकाली है, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। तो इसमें क्या किया गया दोस्तों, उनको जो है एलपीजी का इस्तेमाल करने को बढ़ावा यहाँ पर उनके लिए दिया गया है, उन सभी परिवार वालों के लिए। इसका शुभारंभ दोस्तों एक मई 2016 से हुआ था। अब देखिए दोस्तों बात करेंगे हम लोग जन सुरक्षा योजना की, P M J J B Y, P M B S Y या फिर ए पी वाई, कुछ भी आप लोग बोल सकते हैं। इसके बारे में, सभी के बारे में आप लोग ध्यान से देखिए। इसके संबंध में दोस्तों क्या है, इसमें सामाजिक सुरक्षा योजनाएं, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अटल पेंशन योजना एपीवाई का मतलब, और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना शामिल है। तो जन सुरक्षा योजना में दोस्तों आप लोग की ये योजनाएं शामिल हैं। सबसे पहले P M J J B Y, ठीक है ना। सामाजिक सुरक्षा योजना में सभी कौन कौन सी, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना शामिल है। इसका उद्देश्य है दोस्तों यह भारतीय नागरिक को बीमारी, दुर्घटना एवं वृद्ध दरिद्रता में सहयोग करती है। और इसका शुभारंभ हुआ था 9 मई 2015 को। कब की गई थी इसकी शुरुआत? तो इसकी शुरुआत की गई थी 9 मई 2015 को की गई थी, ठीक है ना। अब बात करते हैं आज की इस वीडियो की लास्ट योजना है ये। फिलहाल इसके बाद पार्ट सेकंड जब आएगा तो उसमें और भी हम लोग महत्वपूर्ण योजनाओं के बारे में आपसे डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो इसके बारे में जान लीजिए प्रधानमंत्री जनधन योजना के बारे में। तो दोस्तों यह वित्तीय सेवाओं जैसे बैंकिंग, बचत एवं जमा खाता, प्रेषण, क्रेडिट, बीमा एवं पेंशन को सस्ती दर पर उपलब्ध कराने हेतु एक राष्ट्रीय मिशन है। इसका उद्देश्य दोस्तों सार्वभौमिक तौर पर बैंक खाता खुलवाने के साथ मूल बैंकिंग सुविधाओं को उपलब्ध करवाना, वित्तीय शिक्षा, क्रेडिट की उपलब्धता तथा पेंशन सुविधा को उपलब्ध करवाना है। इसके विभाग की बात करें तो यह है वित्तीय सेवा विभाग और वित्त मंत्रालय।
इसका शुभारंभ किया गया था 15 अगस्त 2014 को किया गया था, ठीक है ना। तो फिलहाल दोस्तों ये था आज इसका पार्ट वन, जिसमें हमने आप लोग के साथ 15 भारत सरकार की महत्वपूर्ण योजनाएं डिस्कस की। आई होप आप सभी को दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को दोस्तों जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा, जितना हो सके उतना लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो पार्ट सेकंड जब आप लोगों से मिलेंगे तो कुछ और महत्वपूर्ण योजना आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। पूरी वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। ओके, तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आप लोगों से इसके पार्ट सेकंड में। तब तक के लिए नमस्कार।